Hello everyone, welcome to our channel guys आप देख रहे हैं Girls Talk with Shibi and मैं Ushibi and आज की इस वीडियो में मैं आपके सारे डाउट्स के लियर करूँगी जो कि लॉंग मॉटर को लेकर है डीसेंटली मैंने जो आपके साथ वीडियो शेयर किया था उसमें मैंने आपको बताए था कि कैसे मैंने मेरी शादी के 6 साल बार लॉंग वाटर पिया और जिस मन्थ मैंने लॉंग वाटर पिया उसी मन्थ मैंने कंसीब कर लिया था और गाईस आप जाके लॉंग वाली वीडियो के नीचे कमेंट मॉक्स में देख सकते हैं कितने सारे लोग हैं या पर मैं स्पिंशॉर्ट लगा दूगी कि जो बोलते हैं कि जिनको लॉंग वाटर से कंसीब हुआ है और मेरे साथ साथ यह जीज आपके लिए फ्यक्टिव हुई है तो इसलिए इस वीडियो के नीचे जो कमेंट्स आते हैं जो आपके सवाल हैं उनके आंसर मैं करने वाली हुआ हु ठीक है तो चलके स्टार्ट करते हैं ठीक है पहला सबाल के लॉश्ट कैसे प्रपैर करना है कुछ नहीं करना है सिल्पलि से आपको सोने से पहले करने है पानी को ढिक के आपको रग देना है एंड सुबह उठके खाली बेद बिना ब्रस किये आपको ये पानी पी लेना है ठीक है नेक्स चो मुझे बहुत बार पूछा जाता है वो है ये कि मैं क्या ये पानी जो है इसको वाइल करके पीना है तो जी नहीं गाइस ये पानी आपको वाइल करके नहीं पीना है यह पानी आपको ऐसे ही जैसे आपनी ग्लास में रखा रात को सुबह उटके उन लोग को निकाल के अलग जनती जिए और ऐसे ही आपको यह पानी पी लेना है जो मैं हर वीडियो में बोलती हूँ कि आपको काच की ग्लास में पीना है फिर भी बहुत जादा आप लोग पूछते रहते हैं कि न काच की ग्लास में पीना है और कई लोग तो यह भी बोलते हैं कि आगर काच का ग्लास नहीं हो तो क्या करना है पहले तो आपको यह काच की ग्लास में पीना है अगर आपके पास काच का ग्लास नहीं है तो आप लॉंग को ना रात को सोने से पहले एक कप पानी में कप तो डेफिनेटली आपे गर में होगा हर किसी गर में कप होते हैं तो कप में आप भी पानी रख सकते हैं अगर आपके पास कब भी नहीं है तो आप स्टील के ग्लास में भी रख सकते हैं इतना आयदा कोई टैंशन मत लीजिए दिखिए मैं आपको हमेचा भोलते हुआ कि छोटी चोटी बादो का टैंशन आपने बिल्कुल भी नहीं लेना है प्रेगनेंट होने के लिए टैंशन को बहुत दूर रखना पड़ता है ठीक है चोटी चोटी बादो का टैंशन नहीं लेना है अगर आपके पास कांच का ग्लास है तो कांची ग्लास में पीजिए नहीं है तो आप स्टीली ग्लास में भी पी सकते हैं ओके नेस्ट है कि लॉंग वाटर को कब से स्टार्ट करना है तो गाइस लॉंग वाटर को पीरेड के फर्स्ट डे से स्टार्ट करना है लेकिन अगर फर्स्ट डे से आप स्टार्ट नहीं कर पाते हैं क्योंकि कभी कभी क्या होता ना कि दो बार में पीरेड होता है कभी शाम को होता है तो आप नेक्स डे से स्टार्ट कर सकते हैं लेकि नाइस बहुत ही जरूरी चीज की न कब तक लेना है तो आपको लेना है अपने पीरेट के 14 तरे तक उसके बाद आपको यह long water नहीं लेना है ठीक है बहुत सारी मेरी female friends हैं मेरी subscribers हैं मेरी viewers हैं जो जानना चाहती है कि क्या हम अपने husband को भी long water दे सकते हैं तो इसका अंसर है जीन नहीं आप अपने husband को long water नहीं नहीं सकते हैं लेकिन यहापे आपको sad होने की नीद नहीं है आपको तरीका थोड़ा change करना है आपको long को दूद में वॉयल करके अपने husband को देना है girls long में बहुत सारी benefits होते हैं बहुत सारे vitamin होते हैं vitamin K, vitamin A, vitamin C, बहुत सारी minerals होते हैं anti-oxidant होते हैं जो female में उनकी infertility की product बढूर करते हैं, males में उनका sperm count बढ़ाते हैं एक की quality अच्छी करते हैं female में अगर आप pregnancy plan कर रहे हैं और आप pregnant नहीं हो पा रहे हैं तो male female दोनों को ही long दी जा सकती है तरीका थोड़ा सा अलग है तो आप please try करिये और मैं pray करूंगी भगवान सा आपके लिए कि आपको जल्ली से ही good news मिल जाए guys I just hope कि मैंने आपके सारी doubts क्लियर कर दियो होंगे तो ठीके guys I really hope कि वीडियो भी आपको अच्छा लगाओगा आपके लिए हाल पल रहा होगा वीडियो अच्छा लगाओगा प्लीज वीडियो को लाइक कर देना न्यू है पहली बात विजिट कर रहे हैं तो मैं आपसे highly request कर दोंगी कि चैनल पो subscribe कर लेना वीडियो को share कर देना मिलती हूं मैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइ-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई- बाई-बाई